नमस्कार दोस्तों, बहुत सारे लोग मुझसे ये पूछ रहे थे कि सर हमारा ऐसा कुछ बताइए जिससे हमारा मेटाबॉलिज्म सुधर जाए, हम जो खाए पिए वो अच्छे से पच जाए और हमारा वेट लॉस भी हो सके, और ऐसी चीज़ बताइए जो हमें घर पर ही उपलब्ध हो जाए। तो दोस्तों ये जो चीज़ें बता रहा हूँ वो आप मतलब यूज़ करिए, आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। और यदि आप कोई वेट लॉस के प्रोडक्ट्स भी यूज़ करते हैं, वेट लॉस की कोई चीज़ें अदर भी यूज़ कर रहे हैं, तो उनके साथ भी इस चीज़ को आप उपयोग में ले सकते हैं, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होंगे। इससे क्या होगा दोस्तों, आपका जो खाया पिया है वो अच्छे से तो पचेगा, वो आपके तो आपका मतलब उससे वेट ही नहीं बढ़ेगा दोस्तों। और कुछ लोग क्या होते हैं, कम खाते हैं लेकिन उनका खाना पचता नहीं और वो फैट के रूप में डिपॉजिट होता जाता है दोस्तों, जिससे क्या होता है आपका वेट बढ़ता है। लेकिन दोस्तों वहीं आपका मेटाबॉलिज्म अच्छा रहेगा, आपका खाना अच्छे से पच रहा है, तो दोस्तों वो क्या करेगा आपके एनर्जी में यानी कैलोरीज बेस पे आपको अच्छे से बर्न हो जाएगा और दोस्तों उससे क्या आपका वेट भी नहीं बढ़ेगा। तो एक जो दो चीज़ें बता रहा हूँ इस वीडियो में आपको मैं, वो उसके बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स हैं और उस पर आपके मतलब कि आपको वेट लॉस करने में बहुत अच्छा फ़ायदा होगा। उसके अदर बेनिफिट्स भी हैं, जैसे स्किन पर ग्लो आना दोस्तों, और आपके मतलब इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है ये जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ। इसके साथ ही आपको एक्टिव बना के रखता है, एनर्जेटिक बना के रखता है। यदि आप कोई जॉब करते हैं काम, तो उस पर भी आपको एनर्जी मिलेगी पूरे दिन भर में इस चीज़ से, और आपका मेटाबॉलिज्म अच्छा हो जाएगा दोस्तों। तो बहुत ही ज़्यादा काम की चीज़ें हैं दोस्तों, आप इसको नोट कर लीजिएगा और रेगुलर बेसिस पे इसको आप फॉलो करेंगे यदि 15 से 20 दिन, तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे दोस्तों। आपको फर्स्ट दिन से इतना पता नहीं चलेगा, लेकिन जैसे ही आपका पाँचवें सातवें दिन आप रेगुलर फॉलो करते रहेंगे तो आपको पता चलेगा कि आप ज़्यादा खा रहे हैं तो भी आपका खाना अच्छे से पच रहा है, वो वेट के रूप में जमा नहीं हो रहा। और बहुत सारे लोगों को क्या है दोस्तों, पेट में मतलब कि गैस्ट्रिक प्रॉब्लम आ जाती है, तो वो भी इस चीज़ से दूर हो जाएगी और आपका खाना तुरंत पच जाएगा, जिससे आप एनर्जेटिक बन के रहेंगे और आपका वेट लॉस होगा दोस्तों। तो दोस्तों इसमें जो नंबर वन आता है वो बता रहा हूँ आपको। आपको जो मैं चीज़ बनाना बता रहा हूँ वो दिन में दो बार लेनी है दोस्तों। एक तो आपको सुबह खाली पेट लेना है और एक आपको शाम के समय यानी कि पाँच छः बजे के समथिंग आपको लेना होता है दोस्तों। इसमें क्या करना है, आपको सुबह जैसे ही सोकर उठे दोस्तों, आप पहले तो आपको दो गिलास गुनगुना पानी पीना है अच्छे से। उसके आधे घंटे बाद दोस्तों आपको ये चीज़ बनानी है, आप एक गिलास पानी को अच्छे से गर्म करिए, उसको फिर आप एक गिलास में निकाल लीजिए। उसके अंदर दोस्तों आप आधा नींबू, आधा और छोटा नींबू है तो एक नींबू उसको निचोड़ लीजिए अच्छे से। उसके अंदर दोस्तों आपको जो छोटी चम्मच आती है आपके टीस्पून जिसे हम बोलते हैं, उसका मतलब आधी चम्मच आपको सेंधा नमक, आपके हाई बीपी और ऐसा कोई इश्यू नहीं है और आप अच्छे से ले सकते हैं सेंधा नमक, तो आधी चम्मच उसकी सेंधा नमक की डालिए या फिर अपने स्वाद अनुसार आप डाल सकते हैं। दोस्तों सेंधा नमक का भी एक अलग ही मतलब उपयोग रहता है वेट लॉस करने के लिए, लेकिन किसी किसी लोगों को ये सूट नहीं करता दोस्तों और आपको दोस्तों वाइट सॉल्ट नहीं लेना, वो तो आपका वेट बढ़ा देगा। आप सेंधा सेंधा नमक यदि नींबू के गर्म पानी के साथ रहेंगे तो दोस्तों ये आपके आपके मतलब बॉडी को डिटॉक्स करेगा और मतलब आपके वेट लॉस करने में भी सहायक है, मेटाबॉलिज्म बढ़ाने में भी सहायक है। तो आपको आधे से एक नींबू निचोड़ के उसमें आधी चम्मच आपको जो छोटी चम्मच आती है वो उसकी सेंधा नमक की डालकर वो पीना है सिप सिप कर कर। ये आपको सुबह भूखे पेट पीना है दोस्तों। और सेकंड बार ये पीना है आपको दोपहर के समय, यानी दोपहर या शाम के समय इसके बीच में पीना है आपको चार से पाँच बजे के लगभग, जब आप डिनर करते हैं उससे कुछ घंटे पहले। तो दोस्तों ये चीज़ क्या है, आपके खाने को भी अच्छे से पचा देगी और सेकंड दोस्तों ये आपके मेटाबॉलिज्म बढ़ाएगी और नींबू में विटामिन सी अच्छी मात्रा में होता है जो कि आपकी स्किन के लिए अच्छा है, आपके मेटाबॉलिज्म के लिए अच्छा है दोस्तों, और वेट लॉस करने के लिए जो जिद्दी फैट होता है उसको भी घटा देता है। तो दोस्तों आप इसका उपयोग करिए। यदि आपको नमक से कोई मतलब आपका बंद है या ऐसा कुछ है तो दोस्तों आप सिर्फ नींबू का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा। सेकंड दोस्तों आपको क्या करना है, आपको दिन में दो बार दोस्तों जो अदरक होती है वो अदरक को काट लीजिए, थोड़ा सा टुकड़ा आप लेना है इतना सा मात्र। और दोस्तों जब भी आप खाना खाएं, जैसे आपने ब्रेकफास्ट करा या फिर आप जैसे लंच करते हैं, तो लंच के आधे घंटे बाद दोस्तों इतना सा टुकड़ा आप अपने जीभ पे रखिए और उसको मतलब खूब चूसिए। जब मतलब 10-15 मिनट तक आप चूसते रहिए, वो लार के साथ आपके शरीर में जाएगा तो वो दोस्तों आपका मेटाबॉलिज्म बढ़ाएगा, जो खाया पिया उसको अच्छे से पचा देगा। तो आपको ये लंच के बाद करना है और यही चीज़ आपको डिनर के बाद करनी है। उससे क्या है, खाना अच्छे से पच जाएगा तो दोस्तों पेट में गैस भी नहीं बनेगी और आपका मेटाबॉलिज्म भी सुधरेगा और दोस्तों आपका इससे वेट लॉस भी होगा और ये आपकी इम्यूनिटी बढ़ाने में भी बहुत कारगर होती है अदरक दोस्तों। तो अदरक का इस्तेमाल करेंगे तो दोस्तों आपको बहुत ही अच्छे चेंजेस मिलेंगे कुछ ही टाइम के अंदर और आप खुद अपने आप को पाएंगे कि हम जो खा रहे हैं अच्छे से पच रहा है और जब वो पच रहा है और फैट के रूप में जमा नहीं हो रहा तो दोस्तों आपका ऑटोमेटिक वेट लॉस होने लग जाएगा। तो ये दो चीज़ें आप बिल्कुल इस्तेमाल करिए, आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है दोस्तों। और आप मुझे Comment में लिखिए कि आपका कितना वेट है, उसके अकॉर्डिंग मैं बता दूंगा कि आपको ये चीज़ लेनी चाहिए या फिर कुछ एक्स्ट्रा भी करना चाहिए, सारा मैं बता दूंगा। इसके अलावा आप मेरे प्लेलिस्ट पे जाकर देखिए, मैंने बहुत सारे वीडियोस बना रखे हैं जो भी आपको सूटेबल करे, क्योंकि दोस्तों अलग-अलग इंसान की अलग-अलग बॉडी होती है, तो जिनको जो सूट करता है वो आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट के अकॉर्डिंग, जो आपका टाइमिंग पे सूट करे आपका डाइट प्लान, तो वो भी मैंने बता रखा है इसके अंदर, और एक्सरसाइज भी बता की है आपके यदि बेली फैट रहता है तो वो भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मैंने एक नया यूट्यूब चैनल बनाया है जिस पे मैं मोटिवेशनल स्टोरियाँ लाने वाला हूँ। जो लोग जिन्होंने अपना वेट लॉस करा है या तो घरेलू चीज़ों से या किसी प्रोडक्ट से, तो उनकी भी मोटिवेशनल स्टोरी आएगी, उनका डाइट प्लान आएगा, वो खुद बताएंगे कि हमने कैसे अपना वेट लॉस किया है। तो दोस्तों उस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दे, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। जैसे ही हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएंगे तो मैं उसकी स्टो-, लोगों की स्टोरियाँ उस पर लाऊंगा जो कि बहुत हेल्पफुल रहने वाली है आप लोगों के लिए।
साथ ही दोस्तों आपको यदि कुछ और भी पूछना हो तो मुझे Comment कर दीजिए, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। और दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा ये तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दे, क्योंकि दोस्तों मैं डेली वेट लॉस से रिगार्डिंग वीडियोस बनाता रहता हूँ और एक एक चीज़ को अच्छे से मतलब मेरा रहता है कि मैं एक्सप्लेन कर सकूँ जिससे लोगों की हेल्प हो। और बहुत सारे लोगों के मेरे पास फ़ोन भी आते हैं, उनके Comment भी आप देख सकते हैं कि उनका वेट लॉस होता है और उनको बहुत अच्छे रिजल्ट्स भी आ रहे हैं। तो दोस्तों I hope आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो को शेयर भी करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।